हेलो दोस्तों, welcome to Gyansutra. और आज हम आपके लिए लेके आए हैं टॉप 50 Gk क्वेश्चंस की सीरीज, जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाली है। तो दोस्तों, वीडियो को शुरू करने से पहले आपसे एक रिक्वेस्ट है कि वीडियो को अंत तक देखें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। हम डेली ऐसी वीडियोस लाते रहते हैं। प्रश्न नंबर फर्स्ट है हमारा, किसे गरीब नवाज कहा जाता है? किसे गरीब नवाज कहा जाता है? तो जैसे कि आप डिस्प्ले पर देख पा रहे होंगे, इसका आंसर है मोइनुद्दीन चिश्ती। मोइनुद्दीन चिश्ती को गरीब नवाज कहा जाता है। तो चलते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर टू है हमारा, कुतुब मीनार कहाँ है? कुतुब मीनार कहाँ स्थित है? तो यह दिल्ली में स्थित है, जो कि भारत की राजधानी है। कुतुब मीनार दिल्ली में स्थित है। यह ईंट से बनी विश्व की सबसे ऊंची मीनार है। इसकी ऊंचाई बहत्तर पॉइंट पाँच मीटर और व्यास चौबीस पॉइंट तीन मीटर है, जो ऊपर जाकर शिखर पर जाकर two point seven five metre हो जाता है। तो यह डिजिट्स काफ़ी इंपॉर्टेंट है, सभी ध्यान में रखें, इन डिजिट्स को एग्जाम में पूछी जा सकती है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं हम अपने। क्वेश्चन नंबर तीन। क्वेश्चन नंबर तीन है हमारा, पर्वत और पहाड़ के बीच की भूमि को कहते हैं। पर्वत और पहाड़ के बीच की भूमि को कहते हैं घाटी, जो पानी के प्रवाह को निरंतर चलाए रखती है। पर्वत और पहाड़ के बीच की भूमि को घाटी कहते हैं। यह क्वेश्चन भी एग्जाम में पूछा जा सकता है, इंपॉर्टेंट है, तो इसे भी ध्यान में रखें। तो नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं हम अपने। क्वेश्चन नंबर चार, सहरिया जनजातियाँ पाई जाती है। सहरिया जनजातियाँ राजस्थान में पाई जाती हैं, जैसे कि आप देख पा रहे हैं सहरिया जनजातियाँ राजस्थान में पाई जाती हैं। तो यह क्वेश्चन भी आपसे पूछा जा सकता है। तो चलते हैं हम अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर फाइव, मानचित्र में पर्वत और पहाड़ को दर्शाया जाता है। मानचित्र में पर्वत और पहाड़ को दर्शाया जाता है लाल रंग से। लाल रंग से पर्वत और पहाड़ को दर्शाया जाता है मानचित्र में। तो चलते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर सिक्स देखते हैं हमारा, सिल्क रेशम का सबसे बड़ा उत्पादक देश है। सिल्क रेशम का सबसे बड़ा उत्पादक देश है चीन। चीन रेशम का सबसे बड़ा उत्पादक देश है। चीन जो कोरोना वायरस का पिता है, चीन के वुहान शहर से ही यह भयानक कोरोना वायरस ने जन्म लिया है, जो कि इस समय विश्व में विश्व पूरे विश्व पर हावी है। तो यह क्वेश्चन भी आपसे पूछा जा सकता है एग्जाम में, तो सभी को ध्यान में रखें और पॉइंट वाइज समझते चलें। तो नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं हम, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं अपना। क्वेश्चन नंबर सेवन, कारगिल युद्ध के समय पाकिस्तान का प्रधानमंत्री कौन था? कारगिल युद्ध के समय पाकिस्तान के प्रधानमंत्री कौन थे? तो इसका राइट आंसर है नवाज शरीफ। जैसे कि आप देख पा रहे हैं, नवाज शरीफ कारगिल युद्ध के समय पाकिस्तान के प्रधानमंत्री थे।
तो चलते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर अपने। क्वेश्चन नंबर एट, भारत का राष्ट्रीय पक्षी है। भारत का राष्ट्रीय पक्षी मोर है, जैसा कि सभी को पता ही है। तो यह क्वेश्चन भी एग्जाम में पूछा जा सकता है कि भारत का राष्ट्रीय पक्षी पक्षी कौन है। तो चलते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर अपने। क्वेश्चन नंबर नाइन, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना कब हुई थी? भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना कब हुई थी? तो इसका राइट आंसर है अट्ठारह सौ पचासी ईस्वी में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना हुई थी। यह क्वेश्चन भी एग्जाम में कई बार पूछा जा चुका है, तो इसलिए इसे याद रखें अच्छे से। तो चलते हैं हम अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर टेन, कौन सी आकृति भूमिगत जल से बनी है? कौन सी आकृति भूमिगत जल से बनी है? तो इसका उत्तर है कास्ट वीडो। क्रास्ट वीडो आकृति भूमिगत जल से बनी है। यह क्वेश्चन भी एग्जाम में पूछा जा सकता है और पूछा जा भी चुका है कई बार, तो इसलिए सभी ध्यान में रखें। तो चलते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। खरीफ फसल क्या है? क्वेश्चन नंबर इलेवन है हमारा, खरीफ फसल है मक्का। इन फसलों को बोते समय अधिक तापमान एवं आर्द्रता तथा पकते समय शुष्क वातावरण की आवश्यकता होती है। उत्तर भारत में इनको जून जुलाई में बोते हैं और इन्हें अक्टूबर के आसपास काटा जाता है। तो यह सभी बातें ध्यान में रखें, काफ़ी इंपॉर्टेंट है, सिलेक्टेड चीज़ ही हमने उठाई हैं इस वीडियो में। तो चलते हैं हम अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, बाजरे की फसल कब काटी जाती है? बाजरे की फसल अक्टूबर से नवंबर के महीने में काटी जाती है, जैसा कि आप देख पा रहे हैं। तो चलते हैं हम अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर तेरह, क्वेश्चन नंबर तेरह है हमारा, एस्किमो के घर बने होते हैं। एस्किमो के घर बने होते हैं बर्फ़ के। एस्किमो के घर बर्फ़ के बने होते हैं, जैसे कि आप देख पा रहे हैं, स्नो के बने होते हैं एस्किमो के घर। तो चलते हैं हम अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, चौदह। क्वेश्चन नंबर चौदह है हमारा, दिल्ली से पहले भारत की राजधानी थी। यह तो सभी को पता ही होना चाहिए, दिल्ली से पहले भारत की राजधानी कोलकाता थी, अब नई दिल्ली हो गई है। तो चलते हैं हम अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। लास्ट क्वेश्चन है, लाल त्रिकोण का संबंध किससे है? क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन है हमारा, लाल त्रिकोण का संबंध किससे है? तो इसका राइट आंसर है परिवार कल्याण से। लाल त्रिकोण का संबंध परिवार कल्याण से है। यह क्वेश्चन भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में पूछा जा सकता है। तो दोस्तों कैसी लगी आज की वीडियो? अगर वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। हम डेली ऐसी वीडियोस लाते रहते हैं और नेक्स्ट वीडियो के लिए तैयार रहें सभी।